तो आज हम करने वाले हैं अटेंडेंस मॉनिटरिंग सिस्टम बेसिकली करता क्या है यहां से मैं मन्द चेंज करूंगा कोई भी तो उसके अकॉर्डिंग इसमें डेट्स भी चेंज हो जाएगी सैटरडे संडे अलग से हाइलाइट होंगे ठीक है और जैसे आज करन्ट डेट है तो यह अक्टूबर का है तो अक्टूबर का तो करन्ट डेट तक यह अटेंडेंस आएगी ठीक है और अगर हम पुराने जाएं तो जब से इनका जन्वरी जब से इनकी डेट आफ जॉइनिंग है तब से ही अटेंडेंस चालू होगी इन सब में एक ही फॉर्मिला तो वहां पर अपने आप लिवा जाएगी और वू हालाइट हो जाएगा it कर दूसरा यह जो एक चारे आपका यह सरकारी चुडियों के लिए holiday के लिए तो यहां पे अलग से लिस्टी कि कप-कप सरकारी चुडिये यहां से मैंनेज करता हूं किसी बंदे की लिव डालनी हो को तो यहां से डालते हैं उसका कोई भी डाल देते हैं और जैसे 20 जन्वरी की इसकी छुट्टी है मेरे खाल से 20 जन्वरी को तो यह जॉइन भी नहीं हुआ था 16 में डाल देते बशर्ते उसकी उस दिन कोई छुट्टी ना हो 2016 में तो यह इसके अपने आप लग जाती है ठीक है तो यह पूरा सिस्टम हम बनाएंगे देखेंगे क्या क्या कंपोनेंट्ट यूज हुए है इसमें ठीक है तो अभी मैं फिलहाल इसमें डेट आप जॉइनिंग रहने देता हूं बाकी सब उड़ा देता हूं यहां से भी ओड़ा देते हैं ठीक है तो बेसिकली मन्थियर हमारे यहां पर आएंगे ठीक है तो हम यहां से अभी बनाएंगे तो सबसे पहले मन्थ के लिए मैं क्या करता हूं डेटा वैलिडेशन में हमारा एक लिस्ट ऑप्शन है यहां पर 12 मन्थ होते हैं तो 123456789101112 यह कस्टम लिस्ट से नहीं आता यह डेटा वैलिडेशन है नहीं नहीं होती तो यहां पर हमारे पास मन्थ की ड्रॉप डाउन आ गई ठीक है इसी तरह से हमें यह की डालनी है लिस्ट में गए डेटा वैलिडेशन में और यहां पर हमने 2015, 2016, 2017 और जितनी भी चाहें डाल सकते हैं ठीक है तो यह हमारे हो गए यहां तो अब मन्थ यहां आ रहे हैं उसके बेस पर कलेंडर जनरेट कराना है तो बेसिकली हमें एक फॉरपूलबला फॉरपूलिल यहुज्ज शंतियों कर सकते हैं यह फॉर मुष्ट म१ु आगे जनेंगे फिलहाल मैं उसको यूज करना है इसमें क्या इंपुट करना होता इसमें आराओ को यह जुन एक तर तो Ih थेनलाया हुज्ज शुक्त हमें इसरे मिल जायेगा ठीक है अब इस date को हम custom list में चले गए और यहां से हमने खाली DD किया तो हमें सिर्फ दो digit दिखेंगी day की ठीक है इस तरह से यह date ही है पर दिखा हम ऐसे रहे हैं तो इसको कम कर देता हूँ थोड़ा सा ठीक है अब इस तारीक को कौन सा दिन था टेक्स्ट का formula में ने बताया था आप लोग को हमने नीचे से ले लिया कि value date हमारा यहां से पिक करेगा और format text में inverted कॉमा में हम डाल देंगे ddd तो Monday, Tuesday, Saturday, Sunday जो भी होगा वह आपका बन जाएगा ठीक है तो यहां से आप जैसे ही change करेंगे जिस तारीक में जो होगा वह वैसे बन जाएगा ठीक है अब पहली date आ गई हमारी इसके बेस पर पूरा calendar चला जाएगा हमने क्या करना है date को direct plus कर सकते है one कर दिया ठीक है तो यह plus कर दिया हमने format वही रखेंगे तो इसको हम 31 तक ड्रैग कर लेंगे चीक है क्योंकि maximum days 31 होते हैं और इसी formula को हम यह text वाले को भी ड्रैग कर लेंगे तो सब के Saturday Sunday वह सब आ गया अब यहां पर जैसे ही चेंज होगा कुछ भी यह फर्वरी इस तरीके से अब फर्वरी देखे 28 की आ रही है 2015 की है उसके बाद यह March का शुरू हो गया ठीक है अब मुझे इस पर कंट्रोल करना है कि यह वाली date विजिबल नहों जो भी उस महीने की last date से ज्यादा हों कौन सा formula लगेगा कि किसी महीने की last date के लिए कौन सा formula यह month end of month ठीक है तो यहां पर हम एक इफ का formula दे देंगे कि कि if ये जो है ये डेट हमारी प्लस करने के बाद अगर greater than हो रही है यो month end of month में क्या देना पड़ता है start date तो हम यही चूस कर लेते हैं fix करके तो हमने month की date दे दी और यहां पर देना पड़ता है zero current month की अगर आपको last date चाहिए तो zero देना पड़ेगा अगर one देंगे तो next month की last date दे गए तो अगर उससे बड़ी होती है तो क्या करना है यहां पर blank दिखाना ब्लैंक के लिए double inverted comma otherwise यह जो operation कर रहा था ae5 plus one इसको as it is चलने देना है ठीक है तो यह आ गया अब यह आ गया यहां पर error क्यों आई क्योंकि यहां पर वो है आपका टेक्स्ट है double inverted comma डाले थे ना plus one वहां से generate करके यहां पर error कर रहा है तो error के लिए आपका कौन सा formula है if error if error डाल देंगे कि अगर इसमें कुछ plus करने में error आती है तो value if error मतलब error की जगह क्या देना है blank देना है ठीक है तो यह आपका formula और आगे तक drag कर देंगे ठीक है 28 के बाद ही करेंगे क्योंकि minimum days जो होते है मन्त में 28 ही होते है ठीक है तो अब इसको हम किसी में डालेंगे तो पूरा आजाएगा जहां कम होंगे तो वहां अपने आप यहां गड़बड कर रहा है 29 30 अब यह यह यहां क्यों आ रहा है ओके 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 फाता है क्या यह फॉर्मूला हमने ड्रैक करना था आगे और इसके बाद इफ एरर में लगाना था तो यह फॉर्मूला ड्रैक किया और इसके बाद इस फॉर्मूला को इफ एरर में डालना था तो इफ एरर में हम यहीं से डाल देते हैं कि यहां अगर कोई एरर आ जाती है तो तो भी यह बलैंक होगा ठीक है तो 28 के बाद जितने थे वहां तक डाल दिया अब दिकत नहीं करेगा ठीक है आब हम क्या करेंगे पूरे को पहले हम कर देंगे ब्रैकेटमे यह अपके बॉर्डर्स लगा देंगे तो अब कला दिए बॉर्डर्स तो अभी कलेंडर तो बन गया अब सैटेड़े संडे हाइलाइट कराने इसके लिए आपको एक फॉर्मिला चीए होगा तो हम Saturday Sunday के लिए इस पर हम फॉर्मेटिंग लगाएंगे ऐसे सिलेक करके तो हमें formating यहां से चेक करनी है ठीक है तो same cell तो कौन सी है D4 है ठीक है भी पहली cell D4 है तो हम इस पर करेंगे कि D4 equal to या तो Saturday हो, चीक है, दो option है, तो यह और के अंदर जाएंगे, Saturday हो या Sunday हो, और का formula क्या करता है, logical condition चेक करता है, ठीक है, या D4 equal to Sunday हो, तो और क्या करेगा, इन दोनों condition को evaluate करेगा, और इसमें से अगर एक भी true आती है, तो true देगा, मतलब Saturday या Sunday में से कोई भी आया, तो यह true देगा, इसमें ही हमें इसको freeze करने की भी जरूद पड़ेगी, किसको freeze करना पड़ेगा, हमें रो को, कॉलम को नहीं क्योंकि जब हम इदर ड्रैक करें, हाँ, हाँ, नीचे हमें 4 का 4 ही रहना चाहिए, तो हम खाली 4 के आगे यहाँ पर $ लगाएंगे, और यह वाला हम फॉर्मुला डाल देंगे, कंडिशनल फॉर्मैटिंग के section में, जो हमने कर किया था, नू रूल में, यूस फॉर्मुला म हमने यह डाल दिया, फॉर्मैट में मैंने कर दिया इसका font fill yellow, ठीक है, तो यह आपका yellow हो गया, अब आप बदल के देखोगे, तो according to जब भी Saturday Sunday है, वहाँ बदल रहा है, ठीक है, एक और चीज, अब जैसे इसमें आप देख रहे हैं कि, बॉर्डर भी आपके होने चीज़, जहां तक data आ रहा है, वहीं तक ही border होने चाहिए, एक्स्ट्रा बॉर्डर नहीं होने चाहिए, है न, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, जहां extra border आ रहा है, यह कौन सा है, AF4, तो हम यह कर देंगे, formula क्या बना देंगे, AF4 अगर equal to blank है, ठीक है, तो true false में आ जाएगा, तो उस से हमने select किया, new rule में गए, use formula, यहां डाला, हाँ और इसमें भी dollar लगाना है, 4 के आगे, ठीक है, format में गए, borders की बात हो रही है, अभी यह जो हलके आपको दिखाई दे रहे हैं, borders, इसका मतलब है कि जैसा है वैसा रहने दो, तो मैं सिर्फ इसको हटाऊंगा, यह जब नहीं होगा, कुछ तो मतलब नहीं रखेगा, ठीक है, इसका मतलब है कि रखेगा, ठीक है, तो मैं इन तीनों को हटाता हूं, क्योंकि यह वाला छोड़ देता हूं क्योंकि last वाले border का हमें देखना पड़ता है, ठीक है, okay किया, okay किया, हो गया सही, अब इसमें अगर 30 का दिन होत इसके बाद था हमारा लीव रिकॉर्ड, लीव रिकॉर्ड से पहले holidays, जो सरकारी चुट्टिया होती है, तो सरकारी चुट्टियों को हमने क्या करना है, यहां पर चेक कराना है कि उस दिन सरकारी चुट्टी तो नहीं है, तो उसको highlight कराना है, तो उसके लिए मैंने क्या किया कि यहां पर date लिख दी, ठीक है, यह dates लिख दी, अब मैं इनको name दे दूगा, name range होती है, तो name दे दूगा, क्या name दूगा, पहले में formula में गया name manager, पुराने name पहले delete कर देता हूँ, फिर उसके बाद मैं नया name देता हूँ, ताकि clear है कि हमने किया कैसे है, हाँ, तो मैंने इसको पकड़ा, और इसका नाम यहां से name box में गया, और इसका नाम कर दिया HL, मतलब holiday list, ठीक है, तो जब भी मैं HL type करता हूँ, तो इसका मतलब क्या हो जाता है, यह, मतलब इसको हम ऐसे लेते, उसके बजाए हमने उसका नाम दे दिया, तो H जल, तो जैसे कि मैंने कोई date check करनी है, जैसे 9 January, कि हमारे उस list में है की नहीं, true, false में, तो एक तो VLOOKUP से भी check कर सकते हो, VLOOKUP करके आप इसको इसमें find कर सकते हो, पर उस case में क्या होता है, अगर नहीं होता, तो यह error generate करता है, तो formula जब भी error generate करता है, वो अगले formula को भी error ही देता है, ठीक है, तो उसका एक simple formula है, जो मैं use कर सकता हूँ, count if, count if, count करता है कि यह चीज उसमें है की नहीं, उस list में, कितनी बार है, यह check करता है, तो यह HL दे दिया मैंने range में, और criteria में मैंने date दी, अब यह कितनी बार है, एक बार है, ठीक है, तो मैं इसमें सीधा यह कर आएगा, और होगा तो one, two, या जितनी बार भी होगा, ठीक है, तो मतलब, जब होगा तो greater than zero ही होगा, तो इस तरही से मैंने condition true false में बदल दी, ठीक है, तो यही formula जो है मैं वो इसके अंदर डालूँगा, ठीक है, formula मैं बना लेता हूँ, इस date के उपर बनाना है मैंने formula, ठी ठीक है, तो यह है d5, ठीक है, इसमें भी row log करूँगा, count if, जो named range है वो आप कहीं भी use कर सकते हैं, sheet के name की ज़रोत नहीं होगा, और d$5, ठीक है, greater than zero, तो यह formula मैं दूँगा, इसके अंदर, और आ 30 तक ले लेते हैं, new rule, use formula, में यह formula डाल दिया, और अगर holiday है उस दिन तो orange है ना चाहिए, ठीक है, आप जो holiday देख सकते हैं, वो हम यह देख रहे है, 24 तारीक का, ठीक है, इसके बाद holiday आ गया, अब बच्चा इसमें, की जैसे आज की date है, वो एक अलग format में आनी चाहिए, आज की date जैसे 9 तारीक है, यहाँ पर, उसका format अलग आना चाहिए थोड़ा सा, तो इसका, हाँ, equal to today लगेगा, अगर यह, इसको हम, उसमें डाल देते हैं, equal to today, ठीक है, today हमेशा आज की date देगा, तो जो भी आज का होगा, यह highlight कर देगा, हमारे, required format के हिसाब से, तो इसमें मैं new rule में गया, use formula, यह डाला, और इसमें मैंने format डाल दिया, कि यह blue आ जाए, font bold हो जाए, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है, तो आज की date ऐसे आएगी, और दूसरा, जब इसमें entry होगी, तो जहाँ leave हो, वो bold और red हो जाए, ठीक है, तो यह कौन सी है, d6 cell है, तो यह cell आ जाएगा, हमारा d6, इसमें कोई डालर नहीं लगेगा, equal to, inverted comma में L दे दिया, जहाँ यह formula, तो यह दे दिया, मैंने copy किया, और यहाँ तक select कर लिया, conditional formatting, new rule, use formula, यह हम ऐसे भी लगा सकते थे, ऊपर वाले option में जाके, पर जब मैं सारे ऐसे ही लगा रहा हूँ, तो ऐसे ही लगा दो, यहाँ से red कर दिया, और font मैंने bold कर दिया, okay, ठीक है, इस तरीके से, तो अगर बीच में कहीं भी L आता है, तो ऐसा हो जाएगा, ठीक है, लीव के लिए, तो यह तो बन गया हमारा format, एक चीज है, हमें इसमें setting करने की क्या जरूरत है, इसको मैं ऐसे ले लेता हूँ, अब इसमें मुझे, तोड़ी से setting करने, जैसे च Saturday, Sunday है, तो सरकार कुछ भी ना दिखा है, सबसे उपर वो चला गया, उसके बाद हमारा priority बन जाती है, holiday की, ठीक है, उसके बाद, इसका है, क्योंकि today में भी leave हो सकती है, फिर उसके बाद ये, और फिर last में border, ठीक है, apply कर दिया, तो वैसा हो गया, ठीक है, तो अब उसके बा और इसमें अब attendance चलानी है, तो formula कैसे बनेगा, उसका वो बना के दिखाना है, ठीक है, तो सबसे पहले, जो starting कब से होनी है, 7 January, जब से date of joining है, तब से start होनी है, तो मैं इसको पहले जनवरी पे set कर देता हूँ, 2015 पे, तो 7 तरीक से attendance इसकी start होनी है, ठीक है, तो मैं यहाँ से formula डालता हूँ, कि if, यह जो date है, इसमें क्या होगा, column lock होगा, क्योंकि जब मैं इसको track करूँगा, तो यह column यहाँ से हिलना नीची है, row नहीं lock करना हूँ, इसकी six नहीं, क्योंकि नीचे track करूँगा, तो उसके according date, अगर यह बड़ी हो, इस वाली date से, इसमें row lock करनी है, ठ ठीक है, ताकि नीचे track करें, तो यह यही रहे, पर column इस तरह से, तो क्या करना है, अगर यह बड़ी हो, उससे, तो blank रहेगा, otherwise रहेगा, present, ठीक है, तो यह formula है, इसको हम कर देंगे, drag यहाँ तक, तो हमारी date वही से start हो रही है, ठीक है, अभी फिलाल, इसके बाद, हमने check करना है, कि आज तक होनी चाहिए, क्योंकि अगर हम इसको देखें, आज की date में जाते हैं, तो उसके आगे भी चली जा रही है, यह रोकना, तो इसके लिए हम इस formula को, यह P को हटा देंगे, और यह value यह false में ही हम अगला formula start करेंगे, bracket open close हम पहले ही कर लेते हैं, ताकि confusion ना रहे कोई, ठीक है, हम check करेंगे कि क्या यह date, बड़ी है today से, ठीक है, अगर है तो क्या करना है, blank लेना है, otherwise फिलेना है, ठीक है, यह आ गई आपकी, आज तक की, ठीक है, अब इसके बाद आती है, Saturday Sunday में, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, यही P बार बार हटा हटा के यहीं पर डालते जाएंगे, otherwise conditions में, तो हमने if का formula फिर set किया, इसमें logical test दे दिया, वही और वाला, कि Saturday Sunday तो नहीं है, तो और मैं bracket open close में पहले ही कर लेता हूँ, कंडिशन सेट करूँगा, कि क्या यह, जिसमें मुझे row lock करनी है, equal to Saturday, और एक और, क्या यह, equal to Sunday, E capital small कैसे भी चलेगा, equal to दोनों में काम करता है, ठीक है, अगर है, तो क्या देना है, इधर weekly off देना है, अधर वाइस, पी देना है, ठीक है, weekly off आगया, ठीक है, अब इसके बाद था, holiday का, तो holiday के लिए हमने HL बनाया था, count if वाला वही formula लगया, इसी बार बार हमने यह P को हटाते रहेंगे, और आगे इसको इसी तरह से extend करते जाएगे, bracket open close पहले ही कर लेते, count if, bracket open close, इसमें हमने क्या देना था, range holiday list, और criteria क्या होगा, क्या check कर रहे हम, date को, इसको, इसको हम lock कर लेंगे, row पे, ठीक है, अगर यह हमारा greater than, zero है, greater than zero है, मतलब उसका holiday है उस दिन, तो यहाँ पर H डाल देंगे, otherwise P डाल देंगे, ठीक है, तो यह हमारा उस दिन, H आ जाएगा, ठीक है, इसके बाद बचा है आपका leave record, तो leave record को मैंने कैसे बनाया है, यहाँ पर मैंने, यह जो है data validation में ले लिया है, simple, data validation में लेने के लिए, मैंने इनका नाम रख लिया था, ठीक है, इनका नाम रख लिया था मैंने, EID, ठीक है, तो EID के नाम से होगा, अब इसमें क्या है, कि अगर leave ली है किसी बन्दे ने, अगर हम खाली date को target करें, तो हमें सिर्फ date मिलती है, पूरी-पूरी, पर इसके लिए हमें employee ID target करनी पड़ेगी, date और employee ID, तो इन दोनों को combine कर देंगे हम लोग, और वैसी ही range में search कर आएंगे, तो वैसी range बनाने के लिए मैंने क्या किया, पहले इसको तो मैंने data validation में ले लिया, ठीक है, data validation में कैसे किया, data validation में हमारे पास list है, उसमें मैंने equal to EID कर दिया था, ठीक है, आप reference भी दे सकते हैं, तो यहाँ पर EID कर दिया था, दूसरा यह helper column है, मैंने क्या किया था, इसको और जो date है, उसको concatenate कर दिया था, तो मेरे पास यह date के वही number आया, उस code के साब, ठीक है, फिर इसको नीचे तक drag कर दिया था, ठीक है, अब इसमें क्या करना है, जैसे 13 जन्वरी 2015, अब यह code इस list में कहां सर्च करेगा, हर date का वो होना चाहिए, तो यहाँ पर मैं एक formula एकुछ इस तरीके से बनाऊंगा, count if, मैं क्या करूँगा, यहां से ले लूँगा, employee, employee ID और यह को, range, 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 अच्छा, हाँ, इसका, यह जो है न, leave record हमारा, इसमें होगा, तो मैं इसको पहले से ही कोई नाम दे देता हूँ, LR दे देता हूँ, ठीक है, तो यह combination का list तो मिल गई, और आपने ढूंड़ना क्या है, हमने हर एक वो ढूंड़ना है, count if मैं LR दे दिया, मैंने leave record range, और जिसमें मैं ढूंड़ूँगा, यह, concatenated by, तो हर date, इसमें ढूं करूंगा, और इसमें column लॉक करूंगा, ठीक है, अगर यह greater than zero है, तो यही formula हमारा if के अंदर डल जाएगा, ठीक है, समझाए है यह वाला, यह क्यों डाला है, इसको मैं equal to से पहले तक copy कर लेता हूँ, ठीक है, formula ऐसे ही copy होता है, और हम उसके बाद यहाँ ले लेते हैं, पी को हटा के if का formula डाल देते हैं, कि if में ब्रैकिट ओपन क्लोज में logical test हमने यह वाला दे दिया, और अगर मिल जाता है तो, तो वो leave पे है, otherwise p है, तो यह आपका total formula है, तो एलाने के case में हमने खुदी लिखा हुआ है कि क्या हैगा, तो यह जो project है, वो formula बेस और यह formula बेस ही है, जो conditional formatting में भी same formula लगा है और इसमें भी, बाकि इसमें आपने क्या करना है, equal to, और inverted comma में, attendance for the month of space दिया, इसके साथ concatenate कर दो text को, टेक्स्ट का formula, जिसमें हम date यहीं से ले लेंगे, और हम दे देंगे, क्या क्या चाहिए हमें, यहां, month, mm, mm, full month ले ले लेते हैं, dash, y, y कर देते हैं, ठीक है, तो यह हमारे पाच कुछ S आएगा, तो जब भी आप यहां से बदलो गए, तो इस तरीके से आजे हैं, ठीक है, अब इसको आप लोगोंने कैसे करना है, मैंने तो क्योंकि मेरी हर बार की practice है, इस का लन से बना दिया, आप लोग को क्या करना है, वीडियो देखके, या इस file को देखके बनाना एक बार, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, जब आप अपने आप बनाने लग जाओग तो आपके formula frequency अपने आप बढ़ जाएगी, यह practice के लिए ऐसे, ठीक है? तो यह file मैं आपको दे दूँगा, और इसके अलावा बोलो, आगे कुछ करना है, कि यह practice करोगे आपके इसका अलाव में दो राज कर दो है, फार्मिला ही होगे, यह वैसे practice के लिए जरूरी है, अगर एक बार आप practice से start कर दोगे न, रागे की चीज़ा और भी पकड में आ जाएगी, ठीक है? मेरे कहाल से, इस week के लिए आपके पास काफी पुराना काम हो गया है, practice